Shooting stars. Didn't even get to cross.
So what's up everyone guys, I am C R S. Guys कल मैंने वीडियो डाली थी जी टी ए फाइव को सिक्सटी फोर बिट में कैसे खेल सकते हैं, क्योंकि थर्टी टू बिट में ये गेम नहीं चलता। तो आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि अपने थर्टी टू बिट के पीसी को सिक्सटी फोर बिट में कैसे कन्वर्ट करें। अगर आप पे इसके लिए एक हार्डवेयर सॉफ्टवेयर मतलब सीडी या फिर USB जो भी आती है वो आप पे होनी ज़रूरी है। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको कंप्यूटर में जाकर दिखा देते हैं। मेरे पीसी में देख लीजिए आप, यहाँ पर thirty two bit operating system है मेरा पीसी। अब गाइस आपको अपना सब कुछ बैकअप ले लेना है और अब आपको सीडी डाल देनी है और उसके बाद पीसी को शट डाउन कर देना है। वो आपसे पूछेगा सीडी डाली हुई है, कोई भी की दबा दीजिए या एंटर दबा दीजिए और फिर यहाँ पे फिर से आपको एंटर दबा देना है। कुछ नहीं करना गाइस, सीधे एंटर दबाना है। एंटर दबाने के बाद कुछ नहीं भाई, सीधे वो लोडिंग फाइल्स हो जाएगा और यहाँ पे आप पे इंस्टॉलेशन का प्रोसेस आ जाएगा। यहाँ पे आप अपनी लैंग्वेज, करेंसी कुछ भी लीजिए, अभी हम ऐसे ही रहने देते हैं और इसको नेक्स्ट कर देते हैं। इसमें आगे बढ़ते हैं गाइस। उसके बाद आप पे एक गाइस विंडो आएगी इंस्टॉल now की, आपको सीधे कुछ नहीं करना, सिर्फ इंस्टॉल now पे क्लिक करना है। और उसके बाद यहाँ पे जो सेटअप आएगा उसके बाद इसका एग्रीमेंट जो है भी है उस पर टिक कर देना। और हम अभी गाइस अपना अपग्रेड कर रहे हैं पीसी, तो हम अपग्रेड ऑप्शन को चुनेंगे और बस उसके बाद गाइस ये ऑटोमेटिक हो जाएगा। इसके बाद सारा प्रोसेस आपको सिर्फ इस पर क्लिक करना है और फिर नेक्स्ट कर देना है। ज़्यादा कुछ नहीं गाइस, अब आपको कुछ नहीं करना, एक बार और नेक्स्ट करना है और फिर गाइस अपने आप ही ये ऑटोमेटिक प्रोसेस है, ये पूरा हो जाएगा। गाइस अभी आप देखिएगा ये अपने आप रजिस्ट्री, मशीनरी सब सिस्टम आपके चेंज हो जाएंगे, सिक्सटी फोर बिट आपका पीसी बन जाएगा। और गाइस मेरी अगर आपने लास्ट वीडियो अभी तक जी टी ए फाइव दो जी बी में कैसे डाउनलोड करना नहीं देखी तो आप देख लीजिएगा। और ये देखिए sixty four bit operating system हो गया guys, simple as that. So guys please subscribe my channel, thank you.